Hello friends, welcome to Brahmi academy. आज हम 2015 वाला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, क्वेश्चन पेपर। तो हमारा जो 10 वर्ड्स वाले क्वेश्चन थे वो सारे सॉल्व हो गए थे। आज हम करेंगे 15 आपके 2015 के जो 50 वर्ड्स वाले क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हो। मैं कोशिश करूंगी कि मैं जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर लेके आऊँ, जिससे जुलाई वाले पेपर में आपको काफ़ी हेल्प मिल सके। ठीक है, चालू करते हैं आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन जो आया था 50 वर्ड्स में, मतलब पहले 100 वर्ड्स में जो आता था, अभी हमें 50 वर्ड्स में लिखने होते हैं। तो पहला क्वेश्चन था आपका what is intellectual property rights. ठीक है, सबसे पहले हमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के बारे में बताना है। तो what is लिखा हुआ है, मतलब हमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के बारे में थोड़ी डेफिनेशन देनी है, थोड़ा अच्छा बताना है, थोड़ा बुरा बताना है। ठीक है, तो intellectual property right IPR refer to legal right granted to individuals और एंटिटीज ओवर their creation और इन्वेंशन। हम किसी एंटिटी, इंडिविजुअल और किसी एंटिटी को लीगल राइट देते हैं। वर्ड्स याद रखिएगा, ये सब आपको डेफिनेशन में रखने ही रखने हैं। लीगल राइट देते हैं उसके क्रिएशन के लिए, इन्वेंशन के लिए। और यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं for a limited time, limited time duration. मतलब ऐसा नहीं है कि आप हमेशा के लिए आपको लीगल राइट मिल गया है, एक लिमिटेड टाइम ड्यूरेशन के लिए लीगल राइट मिला है इंडिविजुअल और एंटिटी को उसके क्रिएशन के लिए, इन्वेंशन के लिए। ठीक है, इसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है? कॉपीराइट है, पेटेंट है, ट्रेडमार्क है, ट्रेड सीक्रेट्स है, ये सारी चीजें इंक्लूड होती है आईपीआर के अंदर। ठीक है, providing exclusive rights and protection against unauthorised use और कॉपिंग। यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर आप कॉपी करते हैं या कोई और यूज करता है या कॉपी करता है अनऑथराइज तरीके से, तो उसके लिए एक्सक्लूसिव राइट दिया गया है इन्वेंशन करने वाले को। ठीक है, तो आप नहीं कर सकते लीगली, आपको मतलब कुछ साल, अ, कुछ आपको फाइन देना पड़ेगा या जेल हो सकती है। तो ये आपका क्या हो गया आईपीआर। आपने डेफिनेशन बता दी, क्या क्या इंक्लूड होता है ये बता दिया। फिर मैंने आपको बताया कि कुछ पॉजिटिव पॉइंट देने पड़ेंगे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के, कुछ निगेटिव देने पड़ेंगे। तो हमने पहले एडवांटेजेस बता दिए कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के एडवांटेजेस क्या है। यहाँ पे एनकरेज करता है innovation and creativity by providing legal protection and incentives for inventor हो गया आर्टिस्ट एंड क्रिएटर। जो इन्वेंटर है, क्रिएटर है, उसको क्या कर रहा है, इनोवेशन के लिए इनकरेज कर रहा है। ठीक है कि आप, आप काम कर रहे हो तो आपको क्या मिलना चाहिए, उसका फाइनेंशियल बेनिफिट मिलना चाहिए। उसको इनकरेज करने के लिए क्या कर रहे हैं आप, उसको क्या कर रहे हैं, लीगल राइट दे रहे हैं कि ठीक है भाई हमने प्रोटेक्शन दे रखा है, इतने टाइम तक सिर्फ आप ही यूज कर सकते हैं, अपना क्रिएशन आप जैसे चाहे वैसे यूज कर सकते हैं उसको। ठीक है, तो इनकरेज करता है इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी। नेक्स्ट हो गया इसका एडवांटेज क्या है, ये इनेबल इंडिविजुअल और organisation to gain recognition, exclusive right and financial benefit from their invention. ठीक है, जैसे मैंने बताया कि आपके पास बेनिफिट मिल जाएंगे इतने टाइम के लिए आप यूज करोगे, फाइनेंशियल बेनिफिट ले लिया, उसके अलावा आपको रिकॉग्निशन मिल गया कि आप ऐसा काम कर रहे हो इस फील्ड में, ठीक है, आपको एक्सक्लूसिव राइट मिल गए उसके, तो ये हो गया आपके एडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस की बात करें, डिसएडवांटेजेस क्या क्या है? सबसे पहला तो ये लिमिट कर देता है access to knowledge and hinder कर देता है collaboration and progress, particularly in field where sharing and building upon existing ideas is essential. ठीक है, हमने बोला कि ये हमारा जो आइडिया है वो हमें दे दो, मतलब पेटेंट करवा लिया या कॉपीराइट ले लिया, तो वो जो नॉलेज है ना वो लिमिटेड हो जाता है, मतलब उसको कोई यूज कर नहीं सकता। तो जो ऐसे फील्ड हैं जहाँ पे कोलैबोरेशन जरूरी है, वहाँ के लिए वो नॉलेज जरूरी था, तो अब क्या हो रहा है, अब उसका यूज नहीं कर सकते क्योंकि कॉपीराइट इशू आ जाएगा। तो यहाँ पे ये जाता, आता है क्या, बहुत लिमिट हो जाता है एक्सेस टू नॉलेज। ठीक है, नेक्स्ट आपने देखा, नेक्स्ट क्या है, मे लीड टू मोनोपोली। ठीक है, अब मैंने कोई ऐसी दवाई इन्वेंशन की कि, अ, कैंसर पेशेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लेकिन मु-, मुझे पता है कि ये सिर्फ मैंने अभी इन्वेंट की है, मैंने उसका पेटेंट ले लिया, ठीक है, अब मैं क्या करूंगी कि उसको किसी भी प्राइस में मार्केट में उतार दूंगी, क्योंकि मुझे पता है कि अभी सिर्फ ये पहली दवाई है जो कैंसर पेशेंट के लिए बनी हुई है, तो मैं जितना चाहे उतना उसका प्राइस रख सकती हूँ। प्रोड्यूसर एक है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो वो प्रोड्यूसर चाहे तो कितनी भी वैल्यू रख सकता है, तो इससे आती है मोनोपोली। ठीक है, उसके अलावा हाई प्राइस रख सकता है क्योंकि उसकी मोनोपोली है, सिर्फ वही है जो प्रोड्यूस कर रहा है वो। ठीक है, restricted access to certain products and technology, तो क्या हो गया, उस टेक्नोलॉजी का यूज बहुत लिमिटेड हो गया और मोनोपोली आ गई कि भाई हम जो भी मशीन इससे बनाएंगे वो जितने चाहे उतने चाहे प्राइस में बेच सकते हैं। तो ये आपका हो गया डिसएडवांटेजेस आईपीआर का। एक तरफ एडवांटेजेस भी है कि वो इनकरेज करता है ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिविटी, इनोवेशन। उसके अलावा डिसएडवांटेजेस ये हो गया कि वो लिमिटेड कर देता है नॉलेज, लिमिटेड कर देता है यूज ऑफ टेक्नोलॉजीज, मोनोपोली आ जाती है, जिससे बहुत ज़्यादा प्राइसेस बढ़ने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। आपको 50 वर्ड्स में जितनी लाइनें आराम से 50 वर्ड्स के लिए ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखें, explain light emitting diode. LED के बारे में बताना है तो एलईडी क्या होता है, कैसे काम करता है, आप थोड़ा तो बताएंगे 50 वर्ड्स में कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है इसका। सबसे पहले हो गया आपका light emitting diode is a semiconductor device that emits light when a electric current passes through it. ठीक है, एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है, जब इससे करंट पास होती है तो ये लाइट एमिट करता है। ठीक है, ये हो गया एलईडी की डेफिनेशन। फिर क्या हो गया, electrons recombine with electron holes, जो भी इलेक्ट्रॉन्स होल होते हैं सेमीकंडक्टर में उससे क्या करता है, रिकम्बाइन करता है, रिलीज करता है energy in the form of photons producing visible light.
जब इलेक्ट्रॉन जो है इलेक्ट्रॉन होल से रिकम्बाइन होते हैं तो वो एनर्जी रिलीज करते हैं। वो एनर्जी किस फॉर्म में होती है? फोटॉन्स के फॉर्म में। और फोटॉन्स के फॉर्म में होने के कारण ये क्या होती है? विजिबल लाइट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। विजिबल लाइट प्रोड्यूस करेगा मतलब हमें क्या होगा? लाइट दिखेगी, ठीक है। तो ये हो गया कि इलेक्ट्रिक करंट जब पास होती है इस सेमीकंडक्टर डिवाइस से, जिसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन होल से रिकम्बाइन होते हैं और फोटॉन के फॉर्म में एनर्जी रिलीज करते हैं, तो हमें क्या मिलता है? यहाँ पे हमें लाइट मिलती है, ठीक है, विजिबल लाइट मिलती है। फिर एलईडी का structure, LED structure including the specific materials used determine the wavelength of the light produce, ठीक है। सेमीकंडक्टर मटेरियल कौन सा यूज हो रहा है एलईडी में, वो तय करेगा कि आपकी जो वेवलेंथ है लाइट की वो कितनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका, ये एनर्जी इफिशिएंट है, ड्यूरेबल है और commonly use for lighting, displays and indicators, ठीक है। हम इंडिकेटर्स में, डिस्प्लेज में और लाइटिंग में कॉमनली यूज कर रहे हैं क्योंकि एनर्जी इफिशिएंट है, ड्यूरेबल है, ठीक है। नेक्स्ट हमने बताया एलईडी ऑफर करता है various, various colours and have become a popular alternative to traditional fluorescent light. आप देख रहे हैं आजकल हम मैक्सिमम एलईडी लाइट्स यूज कर रहे हैं। बहुत थोड़े टाइम पहले, कुछ साल पहले हम येलो कलर का जो टंगस्टन वाला होता था बल्ब, यू, वो यूज करते थे। अब आप देख रहे हैं कि मतलब एक, अ, फेज आउट हो गया है, वो बल्ब आपको दिखेगा भी नहीं, सिर्फ गांव में दिखेगा। और गांव में भी बहुत ज़्यादा अब आप एलईडी यूज़ करने लग गए हैं, एलईडी लाइट्स, क्योंकि ये ड्यूरेबल है, एनर्जी इफिशिएंट है, इसलिए गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है कि आप एलईडी यूज़ करें, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ई वेस्ट मैनेजमेंट। आपका ई वेस्ट मैनेजमेंट आपको याद होगा 2016 वाले में भी ई वेस्ट मैनेजमेंट आया है 200 वर्ड्स में, ठीक है। हन-, और आपका, अ, 10 वर्ड्स में क्या आया हुआ था? बायोमेडिकल जो आपका वेस्ट था उसके बारे में मैनेजमेंट था, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट। तो यहाँ पे याद रखना है कि आपका वेस्ट मैनेजमेंट जो है हर पेपर में आ रहा है, 10 वर्ड्स में भी आ रहा है, 50 वर्ड्स में भी आ रहा है, 200 वर्ड्स में भी आ रहा है। तो जब आप नोट्स बनाएं अपने तो आप इसी फॉर्म में बनाएं कि ई वेस्ट अगर 20 वर्ड्स में, 10 वर्ड्स में आता है तो आप उसको कैसे लिखेंगे, फिर 50 वर्ड्स में आता है तो आप क्या-क्या लिखेंगे, और उसके बाद 200 वर्ड्स में आता है तो क्या-क्या लिखेंगे, ठीक है। अभी ई वेस्ट मैनेजमेंट मैंने आपको बता ही दिया है 200 वर्ड्स में क्या-क्या चीज़ें लिखनी है। आपको ई वेस्ट पॉलिसी के बारे में भी थोड़ा बताना पड़ेगा लास्ट में, इंडिया में कैसी पॉलिसी है, क्या-क्या हम कर रहे हैं ई वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। और अगर 10 वर्ड्स में आता है, फिफ्टी वर-, 50 वर्ड्स में आता है, तो ये आपको नोट्स बना के अपने रखे, रखने पड़ेंगे प्रॉपर तरीके से, जिससे आप रिवीजन कर पाएँ कि जब आएगा तो मैं इतना कर दूंगा या कर दूंगी, ठीक है। आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़े।
मेंस में आंसर राइटिंग के टाइम पे। ई वेस्ट मैनेजमेंट सबसे पहले क्या है, e waste management refer to proper handling, recycling and disposal of electronic waste. Electronic waste का प्रॉपर मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे हैंडलिंग भी होगा, रिसाइकलिंग भी होगा और उसके बाद बचा हुआ सामान डिस्पोजल भी होगा। तो डिस्पोजल, रिसाइकलिंग और यहाँ पे कलेक्शन, ठीक है, हैंडलिंग, ट्रांसपोर्टेशन, सेग्रीगेशन, सारी चीजें आएँगी ई वेस्ट मैनेजमेंट में, ठीक है। अच्छा, ये सारी चीजें हम किसका कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का, ठीक है। कि एस्पेक्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, आप चाहें तो यहाँ पे ये भी बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में क्या-क्या इंक्लूड होगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इन, आपको इंक्लूड वाली चीजें भी एक दो एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे कि क्या होगा आपका, कंप्यूटर हो गया, ठीक है, उसके अलावा आपके जो डिवाइसेस हैं, ठीक है, इससे रिलेटेड डिवाइसेस, टेलीविजन, टीवी हो गया, तो ये सारी चीजें आपकी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में आएँगी। फिर हमें बताना है ई वेस्ट मैनेजमेंट में, अच्छा ई इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के बारे में ज़्यादा नहीं बताना है क्योंकि हमें एक्सप्लेन करना है ई वेस्ट मैनेजमेंट, ना कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। इसलिए आपने थोड़ा सा बताया कि ई वे-, ई वेस्ट मैनेजमेंट है क्या, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का एग्जाम्पल बता दिया। फिर चालू करते हैं कि मैनेजमेंट में क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले हो गया आपका collection, proper and safe collection of electronic waste from household, businesses and institution. Collection कहाँ से होना चाहिए, एक तो, अ, घर से आपका लैपटॉप हो गया और या फिर पुराने कंप्यूटर हो गया, उनसे रिलेटेड कोई भी सामान हो गया, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, फ़ोन हो गया, मोबाइल फ़ोन, तो ये सारी चीज़ें आपके हाउस होल्ड से, बिजनेसेस से, इंस्टीट्यूशन से, सबका प्रॉपर कलेक्शन। सबसे पहले तो हो गया मैनेजमेंट में क्या, कलेक्शन, पहले कलेक्शन, फिर दूसरा सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन में क्या होगा, based on their components and material to facilitate recycling and proper disposal, ठीक है। सेग्रीगेट करेंगे हम कि उसमें मटेरियल कौन-कौन सा लगा हुआ है, उसके अलावा कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं, तो हम दोनों को क्या करेंगे, सेग्रीगेट कर देंगे। अच्छा, हम सेग्रीगेट कर क्यों रहे हैं, मतलब अलग-अलग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उनमें से कुछ सामान ऐसे होंगे जिसको हम रिसाइकल करेंगे, कुछ सामान ऐसा होगा जिसको हम क्या करेंगे, रीयूज करेंगे, तो इसलिए सेग्रीगेशन बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही आपने देखा है, अगर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात करें तो सी-, गीला कचरा अलग, सूखा कचरा अलग, क्यों कर रहे हैं सेग्रीगेट, क्योंकि उनका प्रॉपर मैनेजमेंट हो पाए। सूखा कचरा आपका अलग जाएगा डिस्पोजल के लिए, गीला कचरा अलग डिस्पोज होने जाएगा, ठीक है। इसीलिए किसी भी अगर वेस्ट मैनेजमेंट की बात करेंगे तो आपका कलेक्शन, सेग्रीगेशन, रिसाइकलिंग, ये एक आपके कॉमन पॉइंट रहेंगे, ठीक है। रिसाइकलिंग में क्या होगा, recovering valuable materials such as metals and plastics through recycling process, ठीक है। रिसाइकलिंग में क्या कर देंगे, हमने सेग्रीगेट कर लिया, मेटल्स वगैरह कुछ मिल गए हमें, जो वैल्यूएबल मटेरियल्स हैं वो मिल गया, तो हम उसको फिर रिसाइकल कर देंगे किसी और चीज में, ठीक है।
उसके बाद आपका डिस्पोजल, जब हमने देख लिया रिसाइकल कौन कौन सा सामान हो रहा है, कौन कौन सा आपका रीयूज करने लायक है, तो हमने रीयूज कर लिया, रिसाइकल कर दिया। उसके बाद करेंगे डिस्पोजल, ठीक है। Safely disposing of non recyclable e waste is designate in designated facility. हम डिस्पोजल करेंगे। अच्छा, डिस्पोज भी कहाँ करेंगे, ऐसे कहीं भी डिस्पोज तो कर नहीं देंगे इकट्ठा करके इतने अच्छे से, गवर्नमेंट की रूल्स है बहुत सारे, तो डिस्पोज भी करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, फैसिलिटीज देती है, ठीक है। डेजिग्नेटेड फैसिलिटीज में मतलब एक एरिया डिफाइन करती है कि आप यहाँ जाके क्या कर सकते हैं, डिस्पोज कर सकते हैं, या इस मेथड से आप डिस्पोज कर सकते हैं, तो वो गवर्नमेंट अपने रूल्स में बताती है। तो सेफली डिस्पोजिंग होना चाहिए, ठीक है, डिस्पोज भी हो तो बहुत सेफली हो, रिसाइकलिंग जितना भी नॉन रिसाइकेबल ऑब्जेक्ट बचा हुआ है, ठीक है। फिर हो गया आपका awareness and education, promoting awareness among individual and organisation and encouraging participation in recycling programmes. Management का एक ये भी बहुत बड़ा आपका पॉइंट है कि अवेयरनेस और एजुकेशन फैलाना चाहिए। हम मोबाइल फ़ोन हैं, चिप्स हैं और उसके अलावा कंपोनेंट्स हैं कंप्यूटर वगैरह के, वो कहीं भी नहीं फेंक दें, उनका प्रॉपर डिस्पोजल ज़रूरी है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा हजार्डस मटेरियल यूज़ होते हैं, लेड, मरकरी, कैडमियम, ये ह्यूमन हेल्थ, इन्वायरमेंट सबके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है, इसलिए उनका प्रॉपर डिस्पोजल ज़रूरी है। डिस्पोजल के लिए आपको अवेयरनेस और एजुकेशन फैलानी पड़ेगी, ठीक है, इंडिविजुअल्स में, ऑर्गेनाइजेशंस में। फिर लास्ट में आपने बता दिया ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल जो 2016 में आया, 2022 में अमेंड भी हुआ, are deal with e waste management, ठीक है। ये आपने बता दिया कि इंडिया में ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल जो है 2016 में आया था, 2022 में हमने अमेंड भी किया। ये आपका हो गया 50 वर्ड्स का ई वेस्ट मैनेजमेंट। नेक्स्ट हो गया आपका व्हाट इज अल नीनो। अब आपको लगेगा कि ये तो geography वाला क्वेश्चन होना चाहिए था, ये साइंस में क्यों पूछा गया है, तो ऐसे अल नीनो आपको दिख जाएगा साइंस में, मतलब एक दो बार अभी और पूछा गया है 2014 से लेके मतलब 2020 तक ये एक दो बार पूछा गया है साइंस वाले पेपर में। सबसे पहले बता देंगे ये है क्या, तो El Nino is a climate pattern characterised by the warming of the central and east central equatorial Pacific Ocean. आपका जो पैसिफिक ओशियन है, मतलब अगर आपको बताना हो, अ, बहुत ऐसे नॉर्मल तरीके से, तो ये आपने बता दिया एशिया वाला पोर्शन, ठीक है, यहाँ पे आपने बता दिया ऑस्ट्रेलिया, ये आपका पूरा हो गया। थोड़ा सा डायग्राम बनाना है अगर, तो ये हो गया आपका पैसिफिक, यहाँ पे आपका हो गया नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पे हो गया साउथ अमेरिका। तो जो ये वाला रीजन है ना, इसको डिनोट कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या होता है, जो आपका वाटर होता है, ओशियन का पानी होता है, वो नॉर्मल जो होना चाहिए गर्म, उससे कहीं ज़्यादा गर्म हो जाता है, ठीक है। तो ये क्लाइमेट पैटर्न है characterised by warming of the central and east central equatorial Pacific Ocean including area of the Pacific coast of, of the Pacific coast of South America. जो साउथ अमेरिका वाला कोस्ट है, यहाँ पे भी, इस वाले कोस्ट में भी जो वहाँ का, अ, ओशन का वाटर है वो नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है, इसको बोलते हैं हम, हम एल नीनो। इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो ये बताएंगे कि होता कब कब है। तो ये अकर होता है इरेगुलरली, मतलब कोई पैटर्न नहीं है कि एक साल में होगा कि दो साल में होगा, इरेगुलर तरीके से होता है every few years and can cause droughts, floods and temperature extremes. ये हर कुछ साल में होता है, कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, बहुत इरेगुलर है। उसके अलावा क्या करता है, पूरे वर्ल्ड में क्या करेगा, ड्रॉट ला देगा या फ्लड ला देगा या टेम्परेचर एक्सट्रीम कर देगा। मतलब इसका इम्पैक्ट किसी एक कंट्री में नहीं है या किसी एक पर्टिकुलर जगह पे नहीं है, ये ग्लोबल वेदर आपका जो है उसको इम्पैक्ट करता है, ठीक है। फिर अल नीनो डिस्टर्ब करता है ओशन करंट्स। मैंने बताया जो आपकी ओशियन है वो पानी थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है नॉर्मल से, तो आपकी ओशन करंट डिस्टर्ब हो जाती है। उसकी वजह से क्या होता है, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है, ओशन करंट जब डिस्टर्ब होंगी तो सर्कुलेशन जो है, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, वो वो इम्पैक्ट होता है, उसकी वजह से weather system of world wide impact हो जाता है। मतलब ये पर्टिकुलरली किसी एक जगह की बात नहीं है। होता कहाँ पे है, ये पैसिफिक ओशन पे होता है, आपके साउथ अमेरिका वाले पार्ट के पास, ठीक है। इसका नेक्स्ट देखें, it can also affect temperature patterns and causing shift in ocean current which can have cascading effect on fisheries, water availability in the region, ठीक है। मैंने बताया कि आपका जो ओशन करंट है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है, एटमॉस्फेरिक जो आपका पैटर्न है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है। अगर ओशन करंट पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो वहां पे फिशरीज हैं उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, उसके अलावा उस रीजन में वाटर अवेलेबिलिटी पे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो उस रीजन के भी बात करें पर्टिकुलर, वो आपके पैसिफिक वाले रीजन की बात कर रहे हैं जहाँ पे ये अल नीनो, अ, स्टार्ट होता है, तो वहाँ पे क्या होगा, ओशन करंट चेंज होगी, मतलब उसका पैटर्न चेंज होगा, जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है वो डिसरप्ट होगा। ओशन करंट डिसरप्ट होने के कारण क्या होगा, आपका फिशरीज में इम्पैक्ट पड़ेगा और वाटर अवेलेबिलिटी उस रीजन में वो भी, उस पर भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। उसके पहले, उसके पहले मैंने क्या बताया था कि जो आपका ये यहाँ पे it can cause droughts, floods and temperature extremes, मतलब ये पूरे वर्ल्ड में कहीं पे ड्रॉट लेकर आएगा, कहीं पे फ्लड लेकर आएगा या कहीं पे एक्सट्रीम वेदर लेके आएगा। इंडिया में देखें, इंडिया में क्या होता है, El Nino can have various impacts on India including reduce monsoonal rainfall. ये याद रखना है, मानसून रेनफॉल जो है वो कम हो जाती है अल नीनो के आने के कारण, मतलब थोड़ा कंडीशन आ गई, ड्रॉट की वजह से हमारा कृषि जो एग्रीकल्चर है वो बहुत ज्यादा इंपैक्ट करता है। तो जो अल नीनो है वो वर्ल्ड वाइड आपका वेदर इंपैक्ट करता है, ठीक है। कहीं पे फ्लड आएगा, कहीं पे ड्रॉट आएगा। इंडिया में आपकी जो मानसून है, इंडिया के पर्सपेक्टिव से याद रखेगा, इंडिया में मानसून कम हो जाती है। आपकी जो एला है, एल, एल या एला कुछ भी याद रखिए, जो एला है, एला के आने से बारिश कम होती है, ठीक है। दूसरा आपका है ला नीना, ठीक है, एल नीनो, ला नीना। ला नीना जो है उसकी वजह से क्या होगा, आपका मानसून जो है वो अच्छा होगा, ठीक है। तो मानसून लाती है ला नीना, ठीक है, ये ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। एला जो है बारिश कम कर देती है, मानसून मतलब एला के टाइम पे बारिश कम होती है, लेकिन लाती है बारिश, मानसून लाता है कौन, ला नीना, ठीक है। कंपैरिजन भी आ सकता है इन दोनों में, आपके geography वाले, अ, पोर्शन में यहाँ पे अल नीनो पूछा हुआ है साइंस में, तो आप 50 वर्ड्स में मेन मेन चीजें बता देंगे, क्या है, क्या इसका इम्पैक्ट है, वर्ल्ड वाइड क्या है, ठीक है, इंडिया में इसका इम्पैक्ट क्या है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, अच्छा ये क्यों जनरेट हो रहा है, ये सारी चीजें आप 50 वर्ड्स में वैसे भी नहीं बता सकते हैं, तो इसलिए ज़्यादा उस पर फोकस मत करिएगा, मेन मेन चीज़ें बताने का, बताने की कोशिश करिएगा। अगर आपको लगता है कि आप एक लाइन में समझा सकते हैं तो आप एक लाइन में आराम से लिख सकते हैं कि ये क्यों जनरेट हो रहा है, ठीक है। व्हाट इज बायोमास एनर्जी, ठीक है, बायोमास एनर्जी के बारे में बताना है। Biomass energy refers to the energy derived from organic material. Biomass energy वैसी एनर्जी है जो बायो, अ, आपके ऑर्गेनिक मटेरियल से हमें मिलती है, ठीक है। ऑर्गेनिक मटेरियल कुछ भी हो सकता है और उससे जो भी आपको एनर्जी मिलेगी उसको हम बोलेंगे बायोमास एनर्जी। अब ऑर्गेनिक मटेरियल में हम कौन-कौन से मटेरियल ले सकते हैं, जो आपका एग्रीकल्चरल रेसिड्यू है, मतलब जो आपका बचा कुचा है एग्रीकल्चर में, वो वुड का ले सकते हैं, बायोफ्यूल्स जो आपके हो गए। ऑर्गेनिक मटेरियल से जो हमें एनर्जी मिलती है वो कहलाती है बायोमास एनर्जी, ठीक है। It involves converting biomass through processes like combustion or anaerobic digestion, produce heat, electricity or biofuels as a renewable energy source. हम क्या करते हैं अब इसमें हमने क्या बताया, पहले तो बायोमास एनर्जी है क्या, फिर हमने बताया कि ये कैसे बनती है, कैसे बनती है मतलब हमने दो प्रोसेस लिखे हैं, कंबशन या तो हम कर सकते हैं एनारोबिक डाइजेशन, ठीक है। एनारोबिक डाइजेशन मतलब ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो डाइजेशन होगा आपका एनारोबिक डाइजेशन। इन प्रोसेस से हम क्या कर सकते हैं, जो भी आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है, मटेरियल है ऑर्गेनिक, उससे हम बायोमास एनर्जी जनरेट करते हैं, ठीक है। इस जब एनारोबिक डाइजेशन होगा उसमें प्रोड्यूस होगा हीट, इलेक्ट्रिसिटी और बायोफ्यूल, मतलब एनर्जी जो है वो फॉर्म में भी जनरेट हो सकती है, या तो इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में जनरेट हो सकती है, या तो बायोफ्यूल के फॉर्म में जनरेट हो सकती है, ठीक है। तो बायोमास एनर्जी में ये एनर्जी का अगर फॉर्म देखें तो हीट भी है, इलेक्ट्रिसिटी भी है और आपका ये बायोफ्यूल भी है, ठीक है। फिर हम एडवांटेजेस बताएँगे बायोमास एनर्जी के। एडवांटेजेस क्या क्या है, एक तो ये रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है that reduces reliance on fossil fuel. सबसे पहला रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है जो हमारा फॉसिल फ्यूल पे डिपेंडेंसी कम करता है, सस्टेनेबल है इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो आपका वेस्ट डिस्पोजल इशू है कि वेस्ट जो बन, बचा, मतलब बचा हुआ जो वेस्ट है उसको डिस्पोज कैसे करें, वो भी आपका इशू सॉल्व हो जाता है क्योंकि हम उसको कन्वर्ट कर देते हैं एनर्जी के फॉर्म में, ठीक है। Contribute to sustainable energy production, मैंने आपको बताया कि क्या है, ये रिन्यूएबल फॉर्म में आता है इसलिए सस्टेनेबल एनर्जी प्रोडक्शन का ऑप्शन है बायोमास एनर्जी, ठीक है। नेक्स्ट इसका डिसएडवांटेजेस देखिए।
मतलब ये fuel needs to be procured, delivered and stored, ये तो आपका थोड़ा कॉमन सा हो गया कि इसको प्रोक्योर करना पड़ेगा, फिर डिलीवर करना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा। स्टोरिंग बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। आपको पता है बायोमास एनर्जी जब, अ, जनरेट हो रही होती है तो उसको स्टोर करना सबसे मेन प्रॉब्लम का काम होता है, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ और हो सकती है इसमें, अगर हम एग्रीकल्चरल रेसिड्यू यूज़ करते हैं बायोमास एनर्जी में तो हमें हमेशा ध्यान रखना है कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ सकती है, फूड सिक्योरिटी की, ठीक है। अगर हम एग्रीकल्चरल रेसिड्यू यूज़ कर सक-, कर रहे हैं तो ध्यान देना है कि फूड सिक्योरिटी में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। मतलब हम उस ही चीज़ का, मतलब जो रेसिड्यू है एग्रीकल्चर में वही सिर्फ यूज़ करें, अ, बायोमास एनर्जी जनरेट करने के लिए, उसके अलावा फूड प्रोडक्ट नहीं करें, नहीं तो हमारे देश में फूड सिक्योरिटी की भी प्रॉब्लम आ सकती है। ये एक प्रॉब्लम आती है अगर बायोमास एनर्जी के डिसएडवांटेज की बात करें तो। फिर हम इसमें लास्ट में कंक्लूजन दे देंगे कि यूनियन मिनिस्ट्री ने, अ, न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी जो आपकी M N R E ministry है उसने अनाउंस किया है central finance assistance for project utilising biomass, ठीक है। बायोमास को यूटिलाइज करने के लिए गवर्नमेंट भी प्रमोट कर रही है क्योंकि ये रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है, इसलिए सस्टेनेबल है, इसलिए गवर्नमेंट बहुत बड़े लेवल पे यू-, अ, इसको प्रमोट कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं give Indian response to climate change and global warming. सीधे सीधे आपको बताना है इंडियन रिस्पॉन्स क्या है climate change and global warming का। आप चाहें तो अब उसमें लिमिटेड लाइन है, आप ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज समझाने नहीं जाएँगे, आप सीधे इंडियन रिस्पॉन्स बताएँगे, ठीक है। India has started various schemes and mission to mitigate and adopt climate change and global warming. Global warming को मिटिगेट करने के लिए और अडॉप्ट करने के लिए इंडिया ने बहुत सारी अपनी स्कीम्स स्टार्ट की हैं। देखते हैं कौन-कौन सी हैं। India has started, uh, launch international coalition such as International Solar Alliance. सबसे पहले तो हम, क्योंकि ये क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग इंटरनेशनल लेवल पे मतलब पूरे वर्ल्ड को अफेक्ट करने वाला है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इंटरनेशनल कॉपरेशन पे फोकस कर रहे हैं। हमने बनाया इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है। उसके अलावा coalition for disaster resilient infrastructure C D R I, ये इंडिया ने क्या किया, बनाया है। तो ये हो गया, एक तो ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, हमने इंटरनेशनली कंट्रीज को क्या किया है, इकट्ठा किया है इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। और उसके अलावा coalition for disaster resilient infrastructure, ये हमने सी डी आर आई ये बनाया है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया ने अनाउंस किया है target for achieving net zero green house gas emission by 2070। हमने पेरिस क्लाइमेट के अंतर्गत ये, अ, अनाउंस कर दिया है कि हम 2070 तक net zero green house gas emission बन जाएँगे, ठीक है। इसके अलावा पंचामित्र हो गया आपका, और life, lifestyle for environment initiative are started to combat climate change. हमने लाइफ स्टार्ट किया है जिसका फुल फॉर्म है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। उसके अलावा पंचमित्र जो कि प्रमोट कर रहा है क्या, एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए हमारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए।
ठीक है, इसके अलावा देखें इंडिया ने और क्या किया है। India is a party to United Nation Framework Convention on Climate Change. आपका जो यूएनएफसीसी है इसका मेंबर है, पार्टी मेंबर है इंडिया। इसके अलावा क्योटो प्रोटोकॉल और पेरिस एग्रीमेंट ये भी हमने साइन कर रखा है। ठीक है, National Disaster Management Authority has issued several disaster specific guidelines for manage, managing extreme weather related disasters such as cyclones, floods and heat waves. आपको पता है जब क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो बहुत weather condition, extreme weather condition हो रही हैं। उसके लिए हमारे जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उन्होंने गाइडलाइंस इशू की हैं साइक्लोन, फ्लड्स, हीट वेव से रिलेटेड। ठीक है, तो हमारा क्या है, ये तरीका है क्लाइमेट चेंज से लड़ने का और उसको हैंडल करने का। और हमने जो एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं ये भी हमने क्या कर रखा है, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए हमने ये स्कीम्स स्टार्ट की हैं। उसके अलावा हो गया आपका National Action Plan on Climate Change, NAPCC। ये जो हमारा है National Action Plan on Climate Change, ये बनाया है जिसमें आठ मिशन है इस in specific areas like energy, water, habitat, ecosystem. ठीक है, हमने बनाया है क्लाइमेट चेंज के लिए एक पूरा नेशनल प्लान जिसमें आठ हमारे टॉपिक हैं, आठ टॉपिक जिस जो रिलेटेड हैं एनर्जी से, वाटर से, हैबिटेट से, इकोसिस्टम से। ये हमने आठ टॉपिक मेन मेन लिए हैं जो कि क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है और उससे लड़ने के लिए हमने ये पूरी तैयारी की है, National Action Plan on Climate Change. ठीक है, इसके अलावा अगर आपको लिखने का तरीका चेंज करना है, मैंने सीधे सीधे आपको पांच पॉइंट दे दिए हैं। इसके अलावा आप कैसे लिख सकते हैं, एक तो आप लिख सकते हैं इंडिया का शॉर्ट टर्म गोल, कि इंडिया का शॉर्ट टर्म गोल क्या है और इंडिया का लॉन्ग टर्म गोल क्या है। ठीक है, एक तो ये लिख सकते हैं कि इंडिया शॉर्ट टर्म गोल क्या बना रही है क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग से लड़ने के लिए, दूसरा लॉन्ग टर्म गोल क्या क्या है इंडिया के। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि इंडिया मतलब अगर आपको दूसरे टाइप से बनाना है तो दूसरे टाइप से और कैसे लग सकते हैं, इंडिया इंटरनेशनल लेवल पे क्या क्या कर रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद नेशनल लेवल पे क्या कर रहा है, आपने सोशल लेवल पे क्या क्या चेंजेस किए हैं। जैसे मैंने बताया लाइफ, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, हम सोशल बिहेवियर चेंज कर रहे हैं। जो आपकी आज की पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा क्या हो गई है, बहुत ज़्यादा कंजप्शन करने लग गई है एनवायरमेंटल अनफ्रेंडली चीज़ों का। ठीक है, तो कंजप्शन पैटर्न बहुत ही ज़्यादा अनसस्टेनेबल है आज के जो पॉपुलेशन है उसका, तो हमें सब इस पे भी ध्यान देना पड़ेगा। सोशल लेवल पे हम क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं, बिहेवियर हमें कैसे चेंज करना है। तो जैसे हमारा हो गया life scheme, life, life for environment, ये हमने स्टार्ट किया है। तो आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं short term goal, long term goal, या आप मेन मेन चार पांच पॉइंट बता सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा या फिर बता सकते हैं national level, international level, social level पे इंडिया क्या कर रहा है। या आप चाहें तो सेक्टर वाइज भी बांट सकते हैं कि उसने ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या किया है, एनर्जी के लिए क्या कर रहा है। ठीक है, ये आप सेक्टर वाइज भी अलग-अलग कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे आंसर लिखना चाहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, what is the role of Na plus sodium ion और K plus ion, potassium ion in biological system. ठीक है, बायोलॉजिकल सिस्टम में आपका सोडियम आयन, आयन और पोटेशियम आयन की क्या इंपॉर्टेंस है, ये क्या रोल है। ठीक है, तो आप देखेंगे sodium ion and potassium ion plays crucial role in biological system, particularly in maintaining cellular function and signalling. ठीक है, सेलुलर फंक्शन जो हमारा है बॉडी का, जो एक एक सेल अपना फंक्शन कर रहे हैं, उसके अलावा जो सिग्नलिंग है, ठीक है, अपने न्यूरॉन्स की हर जगह जो पूरी बॉडी में सिग्नलिंग जाती है, उस पे Na plus आपका सोडियम आयन और पोटेशियम आयन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। सबसे पहले आप सोडियम आयन के बारे में बता देंगे, फिर पोटेशियम आयन के बारे में बता देंगे। ठीक है, sodium ions are involved in generating and propagating action potential in nerve cells. तो सोडियम आयन क्या कर रहा है, ये generating and propagating action potential in nerve cell, ये नर्व सेल में, में काम कर रहा है। ठीक है, आपका sodium ion, they contribute to the transmission of electrical signal along nerve fibre and aid in muscle contraction. ठीक है, जैसा आपको पता है कि आपके जो नर्व है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजते हैं पूरी बॉडी में, फिर कोई भी आपको काम करना होता है वो आप करते हैं। ठीक है, तो ये कौन करवा रहा है, आपका जो सोडियम आयन है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके ये सिग्नलिंग के लिए। उसके अलावा मसल कॉन्ट्रैक्शन, मतलब कुछ चीज हाथ फैलाना, हाथ उठाना, पैर फैलाना, क्या है, मसल आपके कॉन्ट्रैक्ट ही तो कर रहे हैं, तो मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी आपका सोडियम आयन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा sodium ion also play role in nutrient absorption. आप जो खा पी रहे हैं वो डायरेक्टली तो ऐसे सेल ले नहीं लेंगे, तो उस न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन में भी आपका सोडियम आयन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। फिर maintaining proper fluid balance within cell, cell के अंदर फ्लूइड बैलेंस बहुत प्रॉपर बना रहे उसके लिए भी आपका सोडियम आयन है। आप चाहे तो सोडियम आयन ऐसे करके तीन चार पॉइंट जो भी हैं, जैसे कि क्या हो गया, generating and propagating action potential in nerve cell, उसके अलावा इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो हम ट्रांसमिट कर रहे हैं उसमें कंट्रीब्यूट करता है, उसके अलावा न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन हो गया, फ्लूइड बैलेंस हो गया सेल में, तो ये सारी चीजें आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, फिर यहाँ पे आप के प्लस आयन का भी बना के तीन चार पॉइंट आपने ऐसे बता दिए, ऐसे भी कर सकते हैं, पैराग्राफ वाइज भी लिख सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या चूज करते हैं। ठीक है, पोटेशियम आयन देखें, potassium ion on the other hand are crucial for establishing the resting membrane potential in cell and regulating cellular excitability. ठीक है, तो सेलुलर एक्साइटेबिलिटी हो गया या फिर रेस्टिंग मेम्ब्रेन हो गया, इन सारी चीजों में आपका पोटेशियम आयन जो है वो रोल प्ले करता है। ठीक है, फिर हमने पोटेशियम आयन और सोडियम आयन का बता दिया कि दोनों जो है मेंटेन करते हैं सेल वॉल्यूम, आपका जो सेल वॉल्यूम है वो रेगुलेट करते हैं पीएच, आपका जो पीएच वैल्यू है सेल का वो रेगुलेट करते हैं, and are involve in various cellular processes including muscle contraction and enzyme activity. आपकी पूरी बॉडी में एंजाइम एक्टिविटी पूरे हर एक काम के लिए चल रही होती है, ठीक है। खाना भी पचाना है, बहुत सारी प्रोसेसेस हैं जिसमें एंजाइम एक्टिविटी चल रही है। उसके अलावा आपका जो मसल कॉन्ट्रैक्शन है, आप कुछ भी काम कर रहे हैं, मतलब मैं अगर बोल भी रही हूँ, अब हाँ हाथ भी चला रही हूँ, तो आपके मसल जो है कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। ये सारी चीज़ों के लिए आपका सोडियम आयन और पोटेशियम आयन दोनों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें, discuss total internal reflection and its practical application, ठीक है। हमें बताना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है, फिर बताना है उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे मैंने डायग्राम नहीं बनाया है, आप चाहें तो साइड में इसका डायग्राम बना लें, ठीक है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन अकर होता है when light travelling through a denser medium encounters a boundary with a less dense medium at a angle larger than a critical angle, ठीक है। तो डायग्राम से समझते हैं। मान लीजिए ये जो मेरा ये वाला जो पोर्शन है, ये क्या है आपका डेंसर मीडियम है। ये आप चाहें तो डायग्राम थोड़ा सा वहां पे बना के बता दें। ये डेंसर मीडियम है और ये आपका लेस डेंस मीडियम है, ठीक है। लाइट वेव जा रही है यहां से, ये आपकी जा रही है लाइट वेव, ये इंसिडेंट रे हो गई, ठीक है। और यहाँ पे अगर उसका जो एंगल है, लाइट का जो इंसिडेंट एंगल है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा है, तब क्या होगा, वो सेम ही डेंसर मीडियम में ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी। Instead of refracting the light reflect back completely in, completely into the denser medium, leading to creating a reflection phenomena, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं कि अगर जो आपकी ये इंसिडेंट रे है, इसका जो एंगल है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होता है, तो रिफ्रैक्शन की जगह रिफ्लेक्शन होता है। मतलब जो आपकी लाइट रे है वो लेस डेंस मीडियम में जाने की बजाय आपके डेंसर मीडियम में ही वापस आ जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। ये थीटा आर रिफ्लेक्ट हो जाती है, इसको बोलते हैं हम क्या, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, क्योंकि आपका क्या हो रहा है, ये क्रिएट हो रहा है रिफ्लेक्शन फिनोमिना, ठीक है। तो यहाँ से आप चाहें तो ये डायग्राम भी बना सकते हैं, इसमें बता दीजिएगा कि थीटा आई आपकी इंसिडेंट रे है, जो थीटा आर है, थीटा आर है ये रिफ्लेक्टेड रे है, ठीक है। तो ये हो गया रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टेड रे, ये इंसिडेंट रे, डेंसर मीडियम और लेस डेंस मीडियम। और ये आपको बताना है कि जो एंगल है थीटा आई वो लार्जर देन क्रिटिकल एंगल है। ये आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का पूरा एक्सप्लेनेशन है कि मतलब कैसे ये काम करता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता कैसे है। तो ये आपने बता दिया स्टार्टिंग, मतलब डेफिनेशन में स्टार्टिंग में बता दिया कि ये है क्या। फिर आपको वैसे भी बताना है, डिस्कस करना था टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पहले तो ये बताना ही था, समझाना था, तो आपने कुछ लाइनें, तीन चार लाइनों में समझा दिया। उसके बाद प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देना है, तो फिर इसका एप्लीकेशन बताएंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है। Occur when light travelling through a denser medium encounters a boundary with a less dense medium, ठीक है। ये लेस, यहाँ आपकी जो ये बाउंड्री है उधर साइड लेस डेंस मीडियम है, इधर डेंस मीडियम है।
और उसका जो एंगल होता है उस रे का, लाइट रे का, वो क्रिटिकल एंगल से अगर ज़्यादा होगा तो आपकी जो लाइट है वो रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्शन की जगह क्या होगी, completely reflect back into the denser medium, जिसकी वजह से क्रिएट होगा रिफ्लेक्शन फिनोमिना। ठीक है, फिर हम देखते हैं इसका एप्लीकेशन। आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बताना है। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन सबसे पहला तो यूज होता है ये कहाँ पे, ऑप्टिकल फाइबर में। ठीक है, तो fibre optics, total internal reflection is utilized to transmit light signals through optical fibre, enabling high speed and long distance communication. आपको पता है आजकल जो हम ये, अ, हाई स्पीड डेटा यूज कर रहे हैं उसमें ऑप्टिकल फाइबर यूज हो रहा है। ब्रॉडबैंड जो भी टेक्निक है अपनी, तो ब्रॉडबैंड टेक्निक में आजकल हर जगह आपको ऑप्टिकल फाइबर ही मिलेगा, क्योंकि ये क्या करता है, लाइट सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहा है। इसका स्पीड बहुत ज़्यादा है, इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से जो डेटा लॉस है वो बहुत कम है। ठीक है, और बहुत डिस्टेंस तक ये ट्रैवल कर सकता है विदाउट एनी लॉस। तो इसलिए हम फाइबर ऑप्टिक्स में यूज़ कर रहे हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का, और इसको यूज़ किसमें कर रहे हैं, कम्युनिकेशन पर्पस के लिए। ठीक है, नेक्स्ट आपका हो गया एंडोस्कोप्स। एंडोस्कोप्स में भी हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का यूज कर रहे हैं। Total internal reflection allows for the transmission of light within the flexible tube, enabling medical professionals to visualize internal organ and tissue. मतलब हमारे जब बॉडी का चेकअप कर रहे होते हैं तो एंडोस्कोपी में, तो वहां पे भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ही यूज कर रहे होते हैं। मतलब वो जो पाइप होती है उसमें से लाइट पास होती है, फिर हमें इंटरनल बॉडी का जो, अ, चीज़ें हैं वो दिखने लग जाती हैं। ठीक है, विजुअलाइज हो जाता है इंटरनल बॉडी ऑर्गन और टिश्यू, तो ये यूज हो रहा है आपका। तो सेकंड हो गया example practical application total internal reflection का। थर्ड आपने बताया प्रिज्म में, रिफ्लेक्टिव प्रिज्म। आप चाहें तो छोटे-छोटे लाइन में कर दीजिए या फिर आप फिर कॉमा कॉमा करके भी लिख सकते हैं। ठीक है, रिफ्लेक्टिव प्रिज्म क्या हो गया, total internal reflection is employed in prism to redirect light at a specific angle, facilitating application in cameras, projectors और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, प्रिज्म, रिफ्लेक्टिव प्रिज्म में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से एक एंगल में, स्पेसिफिक एंगल में लाइट को रीडायरेक्ट कर रहे हैं, और इसका यूज बता दिया किसमें हो रहा है, कैमरा में, प्रोजेक्टर में और या फिर आपके ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में। ठीक है, हमने तीन एप्लीकेशन बता दिए और उसके पहले क्या बता दिया, मेन बता दिया टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता क्या है। ठीक है, आई होप ये दोनों चीजें आपको अच्छे समझ में आई हों। इसमें मैंने ज़्यादा टाइम इसलिए लिया है क्योंकि ये फिजिक्स का आपका क्वेश्चन है और ये आपको समझ में आना चाहिए कि ये जो लिखा हुआ है वो लिखा क्या हुआ है। ठीक है, डायग्राम जरूर साइड में थोड़ा सा छोटा सा बना दीजिएगा ये बताने के लिए कि आपको उसके बारे में पता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, explain in brief about prokaryotic and eukaryotic cell. मैंने आपको 2016 में भी बताया था, उसमें आपको एक डिफरेंस आया हुआ था बायो से, तो मैंने उसमें भी बताया था कि आपको prokaryotic, eukaryotic plants and, uh, plant cell और animal cell, metal, non metal, उसके अलावा एनारोबिक और, uh, आपका एरोबिक, ये रेस्पिरेशन, ये बहुत ज़्यादा कॉमन डिफरेंसेस है जो पूछे जाते हैं। अब देखिए 2015 में भी आया, 2016 में भी आया, ठीक है। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में डिफरेंस मेन मेन बताते हैं क्या क्या है। सबसे पहला तो nuclear membrane is absent, so they do not have a distinct nucleus, ठीक है। प्रोकैरियोटिक ये बहुत पहले वाले जो आए थे, सबसे शुरू वाले सेल प्रोकैरियोटिक, इसमें आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं रहता, इसकी वजह से डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस नहीं रहता। यूकैरियोटिक ये क्या है, आपके डबल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रहता है, इसकी वजह से उसका जो डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस रहता है, मतलब न्यूक्लियस डबल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से ढका रहता है, और इसमें बेचारा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं रहता, तो न्यूक्लियस ऐसे डिस्टिंक्ट नहीं रहता अलग सा। फिर they do not have many of the membrane bound structure, जिसको ऑर्गेनेलीज हम कहते हैं, जैसे कि आपका माइटोकॉन्ड्रिया हो गया और गोल्जी बॉडी हो गया, उसके अलावा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसमें नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि, अ, मतलब आपका प्रोकैरियोट बहुत पहले के सेल हो गए, ये शुरू शुरू के, they do not have many of the membrane bound structure, आपने लिख दिया ऑर्गेनेलीज ब्रैकेट में। आप चाहें तो कॉमा करके बता भी सकते हैं कि हम किन किन ऑर्गेनेलीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में आप बता दीजिए भाई माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, ठीक है, गोल्जी बॉडी हो गया। यहाँ पे आपको बताना है मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर प्रॉपर होते हैं, चाहे तो आप यहाँ पे एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। फिर DNA is in naked form, ठीक है, नेकेड फॉर्म में होता है डीएनए। इसमें क्या होता है, ये क्रोमोसोम में होता है, ठीक है, क्रोमोसोम में बढ़िया अच्छे से पैक होके अंदर होता है डीएनए, यहाँ पे नेकेड फॉर्म में होता है। सेल साइज क्या है इसकी, स्मॉल है, लेस देन माइक्रोमीटर। इसकी सेल साइज क्या है, 10 से 100 माइक्रोमीटर तक जाती है, ठीक है। तो इसका सेल साइज छोटा है प्रोकैरियोटिक का, यूकैरियोटिक का सेल साइज बड़ा है। फिर ribosomes are of a smaller size and are freely scattered in the cytoplasm. Cytoplasm में फ्रीली स्कैटर्ड होते हैं राइबोसोम और बहुत राइबोसोम और बहुत स्मॉलर साइज के होते हैं। इसमें क्या होता है, ribosome are of large size, पहले तो यही हो गया कि वो लार्ज साइज का होता है। फिर are present either attach to endoplasmic reticulum. ये क्या करते हैं, जब आपके न्यूक्लियस वाले पोर्शन से निकल के आते हैं राइबोसोम, तो वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वहाँ पे जाके चिपक जाते हैं, ठीक है, ऐसे फ्रीली नहीं घूम रहे होते, तो ये आपको याद रखना है। फिर cell wall is composed of peptidoglycan, ठीक है, तो आपकी जो सेल वॉल बनी होती है प्रोकैरियोट्स में वो पेप्टाइडोग्लाइकन की होती है, और यहाँ पे जो सेल वॉल बनी होती है प्लांट एनिमल सेल में तो होती नहीं, प्लांट सेल में होती है सेल वॉल, तो वो बनी होती है सेलुलोज की, ठीक है। सेवंथ हो गया आपका organism, organisms made of prokaryotic cell are called prokaryotes, organisms made of eukaryotic cell are called eukaryotes, ठीक है। एग्जाम्पल बता दिया हमने, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, यहाँ पे algae, fungi, animal, plant cell, ये सारे आपके यूकैरियोट्स में आ गए, ठीक है।
तो ये प्रोकैरियोट यूकैरियोटिक सेल आपका बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। इसके अलावा एरोबिक एनारोबिक रेस्पिरेशन हो गया, उसके अलावा मेटल नॉन मेटल मैंने बताया, ठीक है, प्लांट सेल एनिमल सेल हो गया। ये बहुत कॉमन डिफरेंसेस हैं जो आपको बिल्कुल ऐसे फैक्ट बना लेने हैं चार पांच और याद कर लेना है अच्छे से, जिससे आए पेपर में तो आप बिल्कुल वही छाप के चले आओ, आपको सोचना भी नहीं पड़े उसके लिए ज़्यादा। नेक्स्ट देखिए, explain ozone layer depletion and its effect. हमें बताना है ओजोन लेयर डिप्लीशन के बारे में, ठीक है, ओजोन लेयर के बारे में नहीं बताना है, उसके डिप्लीशन के बारे में बताना है और डिप्लीशन की वजह से इफेक्ट क्या हो रहा है वो बताना है, ठीक है। तो ozone layer depletion refers to the gradual thinning and reduction in the concentration of ozone molecules in the earth stratosphere. आपके अर्थ स्ट्रेटोस्फीयर में आपको मिलेगी ओजोन लेयर, ठीक है, वहां पे ओजोन लेयर डिप्लीशन से ये मतलब है कि क्या हो रहा है, gradual thinning and reduction in the concentration of ozone molecules. वहां पे जो ओजोन मॉलिक्यूल्स हैं उनका रिडक्शन हो रहा है धीरे धीरे और वो थिन, थिनिंग ऑफ ओजोन लेयर, ठीक है। फिर it is primarily caused by chlorofluorocarbons, CFC इनका प्राइमरी रीजन है आपके ओजोन डिप्लीशन का, ठीक है, which break down ozone molecule, जो कि ओजोन मॉलिक्यूल को क्या करता है, ब्रेक डाउन कर देता है। तो, तो यहाँ पे सीएफसी जो है वो ओजोन मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन कर देगा, जिसकी वजह से जो आपकी ओजोन लेयर है वो थिन हो रही है, ठीक है, और ग्रेजुअल उसमें क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है उसके कंसंट्रेशन पे, ठीक है। The, the phenomena of ozone layer depletion was first detected and brought to public attention in the mid 1980s. आपका ओजोन लेयर डिप्लीशन है ये पहली बार कब आया था पब्लिक स्फीयर में, ये आया था 1980s में, ठीक है। A paper reporting the significant decline in ozone level over Antarctica which came to be known as the ozone hole. सबसे पहले जो आपका ओजोन डिप्लीशन है या ओजोन होल है कहाँ पे देखा गया था, अंटार्कटिका में 1980s में। तब हमें पता चला था कि ओजोन लेयर जो है वो धीरे-धीरे क्या हो रही है, डिप्लीट हो रही है। रीजन क्या था, प्राइमरली रीजन था आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। फिर हम बताएंगे यहाँ पे कि इसके कारण होगा क्या, ठीक है। Ozone layer depletion allows more, allow क्या करता है, more ultraviolet radiation to reach earth surface. उसकी वजह से क्या होगा, हार्मफुल इफेक्ट होगा। देखते हैं क्या क्या इफेक्ट होगा। ओजोन लेयर कर क्या रही है, ओजोन लेयर अर्थ सरफेस को सन की जो अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं उनसे प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। तो जैसे ही डिप्लीशन होगा ये हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज सीधे अर्थ सरफेस तक आने लग जाएंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, high risk of skin cancer, ठीक है। सबसे पहला हो गया high skin, high risk of skin cancer. फिर डैमेज टू मरीन इकोसिस्टम, इतनी ज्यादा यूवी रेज जो आएंगी वो डैमेज करेंगी marine ecosystem such as phytoplanktons and coral reefs, ठीक है। तो कोरल रीफ और फाइटोप्लैंक्टन्स हो गए जो आपके मरीन इकोसिस्टम है उसको बहुत ज्यादा इंपैक्ट करेगा क्या, आपका यूवी रेज जो बहुत हार्मफुल होता है। फिर negative impact on terrestrial ecosystem including reduce करेगा क्रॉप यील्ड, मतलब जरूरी नहीं है सिर्फ ये आपके ह्यूमन हेल्थ या एनिमल हेल्थ को या मरीन इकोसिस्टम को ही खराब करे। ये क्या करेगा, आपका जो यील्ड है वो क्रॉप यील्ड भी कम हो जाएगा, ठीक है। डिसरप्शन इन फूड चेन, तो आपका क्रॉप यील्ड अगर कम होगा तो फूड चेन में भी क्या होगा, डिसरप्शन होगा। Adverse effect on human health including eye damage, जो यूवी रेज हैं आपकी आई डैमेज कर सकती हैं, स्किन कैंसर कर सकती हैं, इम्यून सिस्टम को आप सप्रेस कर सकती हैं, मतलब आपका इम्यून सिस्टम भी खराब हो सकता है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो आपने बता दिया कि जो ओजोन लेयर का डिप्लीशन है उसका ह्यूमन पे क्या इम्पैक्ट है, मरीन लाइफ पे क्या इम्पैक्ट है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम पे क्या इम्पैक्ट है, ठीक है। तो आप चाहे तो ऐसे कर लें, या फिर आप जैसे यहाँ पे लिख दें टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम और फिर उसमें बता दें कि उसमें क्या आपका इम्पैक्ट हो रहा है, ठीक है। ह्यूमन कर दें और ह्यूमन में बता दें कि तीन चार क्या क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है आपके डिप्लीशन के कारण, ठीक है, ओजोन लेयर डिप्लीशन के कारण। तो ये हो गया आपका मेन ओजोन लेयर डिप्लीशन है क्या, पहले आपने ये बता दिया, फिर उसके बाद आपने बता दिया कि उसका इफेक्ट क्या-क्या पड़ेगा ह्यूमन हेल्थ पे, इकोसिस्टम पे और, अ, मरीन लाइफ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन जो है आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, लास्ट के दो क्वेश्चन 2015 में मैथ्स के थे, ठीक है। The population of a town is one lakh seventy six thousand four hundred. There is an increase in it at rate of 5% annually. What will the population of town after? तो ये पॉपुलेशन वाला क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन, अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं। डेटा क्या क्या गिवन है, गिवन है, पॉपुलेशन ऑफ टाउन जिसको हमने एन ओ माना है क्या है 1,76,400। फिर rate at which population changes R जो है वो आपका 5% है। फिर नंबर ऑफ ईयर्स 2 साल में, तो 2 साल में हमें निकालना है कि कितना चेंज हो जाएगा, ठीक है। आपका जो, अ, फार्मूला है वो ये है। तो यहाँ पे जो फार्मूला होता है पॉपुलेशन आफ्टर एन ईयर वो होता है N equals to N O, जो आपकी पॉपुलेशन है अभी टाउन की, 1 प्लस जो आपका आर है जिस रेट से चेंज हो रही है, ठीक है, आर की पावर एन, ठीक है, 1 plus R whole power N. N क्या है आपका, कितने टाइम बाद हमें निकालना है। यहाँ पे आपको बस क्या करना है, पुट कर देनी है सारी वैल्यू। तो ये हो गया आपकी सारी वैल्यू पुट कर दी, इंटू कर दीजिए और आपका आ जाएगा आंसर 1,94,481। ये आपका पॉपुलेशन हो गया आफ्टर 2 ईयर, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, बेस्ड था सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला पे, और आपको लिखना है तो इसलिए आराम से एक एक चीज आपको बतानी पड़ेगी। टाउन पॉपुलेशन कितनी है, किस परसेंट की ग्रोथ से, ग्रोथ किस रेट से हो रही है और कितने टाइम बाद हमें निकालना है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया हुआ था आपका, the difference in compound and simple interest of any amount of money of 3 year at annual rate of 5% is 61 rupees, find the principal amount. 2016 में आपने देखा था कि ये एसआई और सीआई का ही पूछा हुआ था, ठीक है, और इसमें पूछा हुआ था कि इन दोनों में प्रिंसिपल अमाउंट दिया हुआ था, एसआई और सीआई पे पूछा था कि इस अमाउंट में इतने परसेंट पे कितना डिफरेंस आएगा इन दोनों की वैल्यू पे, ठीक है। अभी क्या पूछा हुआ है, अभी डिफरेंस दे दिया है और पूछा हुआ है हमें क्या, प्रिंसिपल अमाउंट, उसी का जस्ट उल्टा, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहले आपको गिवन डेटा क्या क्या है। Rate of interest 5%, time 3 year का दिया हुआ है। हमने मान लिया कि जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है वो क्या है, पी है। तो सिंपल इंटरेस्ट आपका क्या होता है, एस आई, एस आई होता है आपका P into R into T upon hundred. यहाँ पे आपने फॉर्मूला रख दिया और आपका आ गया 0.15 पी। फिर हमने बताया सी आई क्या होता है, सी आई का फॉर्मूला, सी आई का फॉर्मूला होता है आपका principal amount 1 plus R upon 100 whole power N minus P, ठीक है। तो ये हमने सबसे पहले ये वाला फॉर्मूला निकाल लिया अमाउंट का, कि अमाउंट कितना होगा, तो इस वाले फॉर्मूले में लिख के हमने लिख दिया, अमाउंट निकाल लिया। फिर अमाउंट माइनस प्रिंसिपल जो है वो आपका आएगा सी आई, ठीक है। ये हो गया आपका अमाउंट, तो amount minus principal equals to C I. तो पहले हमने निकाल दिया, देखिए ये अमाउंट हो गया formula 1 plus one, uh, P bracket 1 plus R upon 100 whole power T. यहाँ पे हमने अमाउंट निकाल लिया 1.158 पी आया। फिर कंपाउंड इंटरेस्ट होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल आपका आ गया सी आई 0.158 पी। अब हमें पता है difference of simple interest and compound interest कितना है, 61। 61 में इन दोनों की वैल्यू पुट करेंगे और आपका प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा 7625, ठीक है। ये भी सिंपल सा फॉर्मूला पुट करने वाला ही क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहाँ आपको दोनों फॉर्मूले पता होने चाहिए। अच्छा, 2015 और 16 दोनों में सी आई एस आई का क्वेश्चन आया है, तो आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ के जाना चाहिए सी आई और एस आई को अच्छे से, उसके और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ये आपका 2015 का 50 वर्ड्स वाला सारा एक्सप्लेनेशन हो गया शुरू से लेके लास्ट तक। मैंने अभी तक 2016 वाला पेपर सॉल्व करवा दिया पूरा, 2015 का हमारा 10 वर्ड्स हो गया, 50 वर्ड्स हो गया। नेक्स्ट आपका जो लेक्चर आएगा वो आएगा किसका, 200 वर्ड्स का, ठीक है। तब तक पढ़ते रहिए और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। टेलीग्राम पे Brahmi academy के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। और उसके अलावा सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, क्योंकि इसमें मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ आपके लिए प्रॉपर हर चीज़ लिख के लाना, फिर आपको अच्छे से समझाना। तो आप मेरी मेहनत के लिए थोड़ा आप भी मेरी मदद करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, लाइक्स करिए। लाइक की वजह से मुझे पता चलेगा कि आपको ये पसंद आए वीडियोस, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी जल्दी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी, जिससे आपको बहुत जल्दी सारे के सारे आपके पेपर जितने भी हैं, हिस्ट्री, हिस्ट्री, geography, पॉलिटी, सबका सॉल्यूशन मिल जाए टाइम से। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक पढ़ते रहिए। All the best.